प्रेमचंद तू प्रसांत महासारे से बड़ा है एक सुखी लगणी डाने से कितना पारी उसमें आएगा बाई प्रेमचंद की बात मैं जो नहीं कहे हुए एक बात रख रहा हूं एक आदमी मरा है और सिरसकाना में लासे प्रेमचंद के कहानी को तरासने और तलासने के जिरुवत है हमें तुद पीने के ठर्द नहीं है भी में बोलने के पिरद नहीं है भी कर मैं पाइदा प्रेमचंद को हर घर में लाने के आई मूंहें लगता है इननोंमें हैं मिका बात कहा हमारे गुरुदेव सब्सक्राइब के बराबरै हं शेक्स में चार प्रेजडी लीखा है हैमलेक ओठेलो किंग लियर तो ओठेलो में आते हैं कि हैमलेक में आता है ठूबी और नॉट टूबी यहां मानव दूविधा में पड़ा है डाउट इस जट संस्यात्म भिनस्यती तैगो साब ने भी तो किताजनी में लीखा है कि इवि चाहिए चाहिए ने करना है और सब जूग एक जैसा है किसमें कितुना रेसिस्टेंस पावार उसी का इतिहांस बनता है प्रेमचंद की बात आप लोग इतना बार बोले लासे प्रेमचंद का अंदर की जो सुन्दरता थी वो पिसमे कहीं नहीं था तुटा हुआ जूता है इंगली बाहर हो संगोष्टी में जाते हैं वही सांदार के साथ आज हम लोग कोट पैंट खोजते हैं वो तो लाल बहार दूर की सास्ते हैं कि पुराना कोट और नहीं किदा बहुत बात बोलने की ज़रूत नहीं है एक आदमी का एक सुई चार हज्जार मन भूशा में नि अच्छाई तो हर जगा है नजरिया चाहिए में दो क्या बोल पाएंगे बिस जर्म हम लोग भी लेंगे प्रेंचन की बात समात नहीं होगी यह खोजने वाला पर है आम से उगिरते कौन ने देखा लेकिन जो नीटन ने देखा इन देखा मर्दा बीमार को कौन ने देखा अच्छी बात है लेला बहुत कुरूब थी और मजनु बहुत सुंदर था लोग का कि इतना कुरूब के पीछे तुम क्यों मर रहे हो मजनु मजनुम ने कहा कि लेला की सुंदरता देखने के लिए सेव गिरते हुए को देखने के लिए मरते बूढ़े और बीमार को देखने के लिए मजर ट्रेशा बुद्ध और मजनुम का नजरिया चाहिए वो तो नजरिया है आपका वीजन कैसा है उस प्रकार आप देखेंगे महाल आध्यात्मी का आग में प्रेंचल थे जो कहीं नहीं लिखा हुआ है कहा गया है Humanity is above all The service to man is service to God जो मानवता की सेवा करता है वो दुनिया का सबसे बड़ा सेवक है Religion is realization धाम का सबसे बढ़े है प्रिवासा पूरे वर्ड में है जो realize करता हो गरीबी को, अमीरी को इन्होंने तो जमींदारों को आयासी पर ठेस मारा है पुरहारी माया है और गरीबों को अपने सीने से लगाया है तो जो गरीबों को सीने से लगा हूँ इसा मसी है, मतल ठेशा है अच्छाई काजीरों ने भी आलेंगन किया, वो महान है तो मैं जब मैंता हूँ कि जब तक किसी साहित को पढ़कर आपने जीवन में उतारा नहीं तो साहित कार नहीं है पहुत लंबा चवड़ा भासन दे दे, कभिता पढ़ दे और आपने उसको पढ़ा नहीं तो साहित कार नहीं है इसलिए यह हमारे प्रधा यह राष्ट पर दिकाए है लिट्रेचर मस्ट वाइती पास्ट, रिफ्लेक्ट परजन, आई मोल्ड फ्यूक्षर जो भरिष्य को नहीं बदला वो कैसा से कहा है हमारी पढ़िया अब दिनकर को, लगता है महराग वार्मी जी गया साहित पढ़ने का आर्थ है कि आपने बदला की नहीं बदला, नहीं बदला तुभेकार है हमको नली जी कहा करते हैं मदन किताब को जूद होगे तो बिद्वान बन जाओ